तो हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल के अंदर। आज के वीडियो के अंदर BA second year के अंदर जो कंपलसरी पेपर है इन्वायरमेंट स्टडी, यानी जो पर्यावरण अध्ययन वाला पेपर है, सबके लिए ये कंपलसरी पेपर है। और इसका जो मैं आपके लिए प्रीवियस ईयर का 2019 का पेपर लेकर आ गया हूँ, ताकि आपको ये पता चल सके कि आपके पेपर मतलब आता कैसा है, मतलब प्रश्न किस प्रकार से पूछे जाते हैं। वैसे एक चीज़ बता देता हूँ, ये ओ एम आर पर आपका होने वाला है पेपर, ठीक है। आपको केवल ए बी सी डी भरना है, इसके अंदर आपको लिखना कुछ भी नहीं है। यहाँ पे सौ प्रश्न आपको दिए जाएंगे और इस बार शायद तक मेरे हिसाब से लगभग आपको पचास प्रश्न ही करने हैं। तो वो तो आपके हिसाब से बता पूछ लेना, जब आप एग्ज़ाम देने जाओ तो वहाँ से किसी को भी पूछ लेना, ठीक है, मतलब रूम के अंदर। तो आपको पेपर देख के फिर ये इस पेपर के हिसाब से आप देख लेना कि प्रश्न कैसे पूछे जाएंगे। वैसे ज़्यादा हार्ड पेपर ये आता नहीं है, बिल्कुल सरल पेपर आता है, ठीक है, आसानी से आप कर लोगे। तो चलिए हम देखते हैं कि ये पेपर मतलब किस प्रकार से आपका आने वाला है। सौ नंबर का ये पेपर होता है, ठीक है, ध्यान रखना नंबर आपके एग्जाम में जुड़ते हैं इसके। और ये कंपलसरी पेपर है सबके लिए, रेगुलर प्राइवेट सब वालों के लिए, ये स्टूडेंट के लिए है, ठीक है। कोई कमेंट में ये मत पूछना कि क्या ये प्राइवेट वालों के है या नहीं है, ठीक है, सबके लिए है ये। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न देखते हैं कि पेड़ पौधे हैं। अब पेड़ पौधे क्या हैं, इन ऑप्शन में से आपको जो सबसे सटीक उत्तर है उसको चयन करना है, तब आपको इसका नंबर मिलेगा। तो देखिए पेड़ पौधे क्या हैं, हमारा पर्यावरण, हमारे पर्यावरण का हिस्सा है, हमारे पर्यावरण का हिस्सा नहीं है, हमारे पर्यावरण का लगभग आधा हिस्सा। तो इनमें से सबसे ज़्यादा सटीक उत्तर जो डी है, यानी हमारे पर्यावरण का लगभग आधा हिस्सा कौन है, तो हमारे जो पेड़ पौधे हैं वो है, ठीक है। तो इसका उत्तर हो जाएगा डी, ठीक है। फिर दूसरा प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा हमारे पर्यावरण का अजैविक घटक नहीं है। तो अजैविक घटक इसमें से कौन सा नहीं है, सूर्य किरणें, चट्टानें, जलीय पादप और झील का पानी। तो यहाँ पे जो चट्टान है वो जो है वो अजैविक घटक नहीं है, ठीक है, ये इसका उत्तर हो जाएगा। जो सबसे सटीक उत्तर होता है उसको आपको टिक लगाना, बहुत ही ज़्यादा सरल पेपर आता है, ठीक है। फिर अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा हमारे प्राकृतिक पर्यावरण का एक भाग है, ठीक है। तो इनमें से प्राकृतिक पर्यावरण का भाग कौन सा है, तरुण तरणताल, किचन गार्डन, हमारा घर और हिमनद। तो हिमनद है जो प्राकृतिक पर्यावरण का भाग है, बाकी सब हमारे मानव के द्वारा बनाई गई होती है, ठीक है। बाकी मैं इसको कुछ नोट्स है जो इस पेपर के वो आपको telegram पर अभी प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो वहाँ से आप इसके कुछ नोट्स देख लेना। ये तो पेपर है, नोट्स आपको telegram पर मिल जाएंगे, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, ठीक है। फिर अगला प्रश्न देखिए, चौथा प्रश्न है कि पृथ्वी की सतह का लगभग सत्तर प्रतिशत क्या है। तो सबको पता है पृथ्वी पर सत्तर प्रतिशत तो जल है, यानी जलमंडल है, और बाकी तीस प्रतिशत क्या है, स्थल है, स्थल मंडल है, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न पांचवा देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जल चक्र का भाग नहीं है। तो जल जल चक्र का भाग इनमें से देखिए जल का वाष्पन भी होता है, बादल बादल भी बनते हैं, हिमपात भी होता है, ठीक है। तो जल जो प्रदूषण है वह जल चक्र का भाग नहीं है, बाकी ये एक हमारे मानवीय घटना होती है, ठीक है। इससे रिलेटेड इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। फिर अगला प्रश्न आ गया कि पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है। तो हर साल पृथ्वी दिवस है जो बाईस अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। तो बाईस अप्रैल, सॉरी बाईस अप्रैल, हाँ बाईस अप्रैल को इस पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, या फिर बाईस सितंबर को। इसका लगभग लगभग कन्फ्यूजन में हूँ मैं, तो यहाँ पे बाईस अप्रैल आप मान सकते हैं, ठीक है, बाईस अप्रैल या बाईस सितंबर में से। तो फिर अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर सात है कि राजस्थान का राज्य पुष्प कौन सा है? तो ये तो रोहिड़ा है, सबको पता है। फिर आठवां प्रश्न देखिए कि निम्नलिखित में से नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन कौन सा है? तो नवीकरणीय जिसको हम वापस उसको काम में ले सकते हैं, तो खनिज, कोयला, पेट्रोलियम या फिर वन। तो इनमें से नवीकरणीय जो है वन है, वन यानी कि इसको हम एक बार मान लीजिए वन को हमने काट लिया तो इसको दोबारा हम उगा सकते हैं, बना सकते हैं, ठीक है। तो ये नवीकरणीय संसाधन, और ये बाकी के जो है ये नवीकरणीय संसाधन यानी इसको एक बार प्रयोग कर लिया तो दोबारा ये प्रयोग में नहीं लाए जा सकते, ठीक। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर ये नौ है, जल के किस रूप का घनत्व सबसे अधिक होता है? तो जल का जो द्रव्य रूप होता है इसका घनत्व डेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। तो वाष्प का घनत्व यानी वो कितना स्थान घेरता है, तो जल द्रव्य का जो है घनत्व ज़्यादा होता है। उसके बाद बर्फ़ का तो सबसे कम होता है, ओला इनका सबसे कम होता है, ठीक है। तो द्रव्य का सबसे ज़्यादा घनत्व होता है द्रव्य रूप का, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर दस है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक संसाधन नहीं है? तो संसाधन जो चीज़ें होती है वो ठीक है, वो सारी चीज़ें मैं आपको नोट्स में प्रोवाइड करा दूंगा कि, कि संसाधन क्या होता है, पर्यावरण किसको कहते हैं, ये सारी मिलती जुलती परिभाषा है, ठीक है। तो इनमें संसाधन देखो, सूर्य का प्रकाश, वायु, जल और खदान। तो इनमें संसाधन नहीं पूछा है तो जो खदान है, जो खाने होती है वो संसाधन नहीं है, ठीक है, जो हमें डायरेक्ट प्रकृति से प्राप्त नहीं होती, आप इस प्रकार मान सकते हो। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक उत्पादक है? प्राथमिक यानी कि जो अपना खुद ही बनाता है, ठीक है। तो किसान तो द्वितीय के है, पालतू पशु, पक्षी या फिर पौधे। तो इनमें से जो पक्षी है वो प्राथमिक उत्पादक कहलाते हैं क्योंकि ये अपना भोजन खुद ही बनाते हैं। अगला प्रश्न आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्वपोषी है? स्वपोषी वही बात होगी जो खुद अपना बनाता है, तो हाथी, कौवा, मकड़ी या आम का पेड़, इनमें से जो स्वपोषी हो जाएगा वो आम का पेड़ हो जाएगा, ठीक है। ये बाकी सब दूसरों के भरोसे रहते हैं, जैसे हाथी फसल जैसे गन्ना वगैरह इस प्रकार खाता है, कौवा भी दूसरों से वो छीनता है, फिर मकड़ी मकड़ी कीट पतंगे खाती है, ठीक है। तो आम का पेड़ है वो खुद ही आप कह सकते हैं उसको स्वपोषी है, बाकी ये तीनों क्या है, परपोषी है। फिर अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में जो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान है वो किसके कारण प्रसिद्ध है? जो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो वो पक्षियों के लिए प्रसिद्ध है, केवला उद्योग, ठीक है। तो केवलादेव यहाँ पे जो है विदेशों से जो पक्षी आते हैं, ठीक है, भरतपुर में यह स्थित है, आपको ध्यान रखना है। फिर अगला प्रश्न देखिए कि निम्नलिखित में से संकटग्रस्त पक्षी कौन सा है? इनमें से जो संकटग्रस्त है यहाँ पे गोडावण जो है राजस्थान का राज्य पक्षी, उस वो संकटग्रस्त है, ठीक है। ये जैसलमेर के इलाकों में पाया जाता है, मरु उद्यान के अंदर, ध्यान रखना, ठीक है, काम आने वाली चीज़ें हैं। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा वनोन्मूलन का कारण, यानी वनोन्मूलन का कारण इनमें से देखो कारण नहीं है, तो इनमें से देखिए सड़कों को चौड़ा करना, बाढ़ या राष्ट्रीय उद्यानों की स्थापना, तो इनमें से ये बाकी तीनों तो इनसे वनोन्मूलन होता है, और राष्ट्रीय उद्यान की अगर स्थापना करते हैं तो इससे वनोन्मूलन नहीं होता है, ठीक है, ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखिए, बरसात के मौसम में वायु में निम्नलिखित में से कौन सा सबसे कम मात्रा में पाया जाता है? कम मात्रा में बरसात के मौसम में सबसे ज़्यादा इनमें से क्या होता है? तो वहाँ पे होता है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड सबसे कम मात्रा में होता है, यहाँ पे शायद कम मात्रा में, एक मिनट इंग्लिश वर्जन देख लेते हैं, during rainy season lowest quality, ठीक है। तो यहाँ पे नाइट्रोजन ऑप्शन कर लेते हैं। अगला प्रश्न सत्रह में देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा एक खनिज नहीं है, खनिज इनमें से कौन सा नहीं है? तो संगमरमर मार्बल खनिज होता है, बायोगैस, रॉक फास्फेट या जिप्सम। तो बायोगैस खनिज नहीं है, ठीक है, ये एक ईंधन का प्रकार होता है, ईंधन होता है, ठीक है, बायोगैस। और ये बाकी रॉक फास्फेट और जिप्सम ये सारी चीज़ें खनिज है, ठीक है। अगला प्रश्न, ओजोन छिद्र वास्तव में क्या है? ओजोन के ऊपर जो छिद्र हो गया तो वो क्या होता है? तो देखिए ओजोन गैस का रिसाव नहीं है, ओजोन परत में एक चौड़ा छिद्र, ओजोन गैस की सहायता से बनाया गया एक छिद्र और किसी क्षेत्र में ओजोन परत का पतला होता है। इसका वो उत्तर है वो ए हो जाएगा, ओजोन परत में एक चौड़ा छिद्र, उसको हम ओजोन छिद्र कहते हैं, ठीक है। ओजोन में जो छिद्र होगा, ओजोन क्या काम करती है? पराबैंगनी किरणों से सूर्य की हमें बचाती है, ठीक है। और इस प्रकार अगला प्रश्न देखिए, कार्बनिक कचरे के निपटान की श्रेष्ठ विधि कौन सी है? तो इनमें हो जाएगी कर्मी कंपोस्ट बनाना, ठीक है। जो कर्मी कंपोस्ट हम बनाते हैं तो वो कार्बनिक जो कचरा है उससे वो श्रेष्ठ विधि से उसका निपटान होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो ग्रीन हाउस गैस इनमें से देखिए मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, ब्रोमीन या क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो इनमें से जो ब्रोमीन है वो ग्रीन हाउस गैस नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, रोग जिसका कारण प्रदूषित जल नहीं है, यानी प्रदूषित जल के कारण कौन सा रोग इनमें से नहीं होता है? तो पीलिया होता है, पेचिश होता है और सिलिकोसिस होता है। तो हैजा है वो इस कारण नहीं होता है, प्रदूषित जल के कारण होता है वो। तो हैजा जो होता है वो शायद तक गर्मी के कारण इस प्रकार से कुछ होता है, ठीक है। तो अगला प्रश्न देखिए, रिक्टर पैमाना जिसकी तीव्रता मापने में उपयोग आता है, तो रिक्टर पैमाने से भूकंप की तीव्रता मापी जाती है, ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखिए, स्टेपी है एक प्रकार का घास का मैदान है, ठीक है। या आपने जियोग्राफी के अंदर पढ़ा होगा स्टेपी, सवाना, इस प्रकार के जो घास के मैदान है वो आते हैं, ठीक है। स्टेपी, सवाना और भी अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग प्रकार के घास के मैदान पाए जाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान का ताल छापर अभ्यारण्य किसके लिए आ, मतलब प्रसिद्ध है? तो वो कृष्ण मृग यानी काले हिरणों के लिए जो ताल छापर चूरू के अंदर अभ्यारण्य है, ठीक है। ताल छापर कृष्ण मृग यानी काले हिरण वहाँ पे पाए जाते हैं, इसके लिए प्रसिद्ध है। और भी जो बाकी अभ्यारण्य है, रणथंभौर वाला, रणथंभौर जो के घना पक्षी विहार है, और यहाँ पे केवलादेव वाला और ये ताल छापर, इनमें से क्या क्या प्रसिद्ध है वही पूछा जा रहा है, ठीक है। उन नोट्स में आप जरूर देख लेना, वहाँ पे आपको मेंशन किया हुआ मिलेगा। फिर ग्यारह जुलाई को क्या मनाया जाता है? तो ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है, ठीक है, सबको पता है ग्यारह जुलाई को। तो ये दो तीन दिवस आपको ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कोयले का एक प्रकार नहीं है? तो एंथ्रासाइट कोयला होता है, बिटुमिनस भी कोयला होता है, लिग्नाइट कोयला होता है। जो लिंडेन है वो कोई कोयले का प्रकार नहीं होता है, ठीक है। बाकी ये तीनों कोयले का आप कह सकते हैं अयस्क है या फिर प्रकार। तो इनमें सबसे बढ़िया कोयला कौन सा होता है? एंथ्रासाइट कोयला होता है, यानी ये जब जलता है तो आप कह सकते हैं धुआं नहीं देता, बहुत कम धुआं देता है और इसमें से लगभग नब्बे प्रतिशत तक ईंधन होता है, ठीक है। इस प्रकार ये सबसे बेस्ट कोयला है एंथ्रासाइट कोयला। अगला प्रश्न, केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो मरु का जब भी किसी भी प्रश्न में कहीं भी नाम आए, आपसे कभी भी मरु से संबंधित पूछे तो वो जैसलमेर कर देना डायरेक्ट। मरु यानी मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान जो है वो जैसलमेर के अंदर है, ठीक है। इसका आंसर जैसलमेर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, वायु प्रदूषण का प्राकृतिक स्रोत क्या है? वायु प्रदूषण का प्राकृतिक स्रोत इनमें से देखिए सक्रिय ज्वालामुखी, ईंटों का भट्टा, सीमेंट उद्योग या खनन कार्य। तो इनमें सक्रिय ज्वालामुखी ये प्राकृतिक स्रोत है, बाकी सब मानवीय स्रोत है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, ऊर्जा का गैर पारंपरिक पारंपरिक स्रोत कौन सा है? तो ऊर्जा का गैर पारंपरिक कोयला, पवन, केरोसिन, लकड़ी। तो इनमें से जो हाँ केरोसिन जो है वो गैर पारंपरिक स्रोत है, ठीक है। बाकी सब जो पारंपरिक स्रोत है जैसे पवन से ऊर्जा प्राप्त करते हैं, कोयले से, लकड़ी से, ठीक है। तो केरोसिन इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? चिपको आंदोलन आप सबको पता है ये वृक्षों से संबंधित है, वृक्ष संरक्षण से संबंधित है, ठीक है। चिपको आंदोलन सुंदरलाल बहुगुणा इनका कुछ नाम है, इनसे रिलेटेड ठीक आता है। एक होता है, एक जो अपने जोधपुर में खेजड़ली गांव की अमृता देवी बिश्नोई है, उनका भी नाम ध्यान रखना, उनका भी वृक्ष संरक्षण के क्षेत्र में नाम आता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अम्ल वर्षा के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी गैस है। अम्ल वर्षा किन गैसों के कारण होती है? तो जो अम्ल वर्षा है इनमें से कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड नहीं, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, हाँ ये भी इस आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसके कारण ये होती है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित वस्तुओं में से कौन सी सबसे अधिक कचरा उत्पन्न करती है? तो इनमें से सबसे ज़्यादा कचरा पुराने जूते, पैक करने वाली सामग्री, सब्जियों के छिलके या फिर पुराने अखबार। तो इनमें से जो पैक करने वाली सामग्री है वो सबसे ज़्यादा कचरा उत्पन्न करती है, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाहारी है, यानी जो सब प्रकार का एडजस्ट कर लेता है, खा लेता है। तो सर्वाहारी इनमें से आप मान सकते हैं जो ये गाय या फिर कौवा। तो इनमें से जो गाय है, गाय नहीं सॉरी कौवा है वो सर्वाहारी है, गाय तो केवल शाकाहारी है, तो कौवा जो है वो सर्वाहारी होता है इसके अंदर, ठीक है, इन ऑप्शन में से, ठीक है। फिर अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जीवांश ईंधन नहीं है, ठीक है। तो इनमें से पेट्रोल, लकड़ी, पेट्रोलियम या कोयला। तो लकड़ी जो है वो जीवांश में ईंधन नहीं है, ठीक है। बाकी सब ये हमें ज़मीन के अंदर से दबे हुए अवशेषों काट कर निकाल कर बनाया जाता है, ठीक। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जनसंख्या वृद्धि का कारण नहीं है? जन्म दर भी है, मृत्यु दर, जनन क्षमता, शहरों का विस्तार। तो जो मृत्यु दर है इनसे जनसंख्या वृद्धि नहीं होती है, जनसंख्या में कमी होती है, ठीक। अगला प्रश्न देखिए, किसी स्थान पर पटाखे जलाने से क्या होता है? वहाँ पे ध्वनि और शोर दोनों प्रकार का प्रदूषण होता है। सी आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, सबसे कम वायु प्रदूषण करने वाला वाहन कौन सा है? तो सीएनजी वाला, एलपीजी, इनमें से तो सीएनजी एलपीजी इसके अंदर ऊँट गाड़ी है वो दे रखा है, तो ऊँट गाड़ी इसका ऑप्शन हो जाएगा। कितना सरल प्रश्न आया है, ठीक है। तो ये कोई भी प्रदूषण, वायु प्रदूषण इससे नहीं होता है, ठीक है। अगला प्रश्न अड़तीसवां देखते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कचरे में शामिल नहीं है, एक फेंका गया मोबाइल फ़ोन, सौर चूल्हा, फैक्स मशीन और कंप्यूटर। तो इसके अंदर जो सौर चूल्हा है वो इसके अंदर शामिल नहीं है, बाकी सब इलेक्ट्रॉनिक कचरा हो गया, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, मरुस्थलीय पारितंत्र में निम्नलिखित में से कौन निम्न में से सर्वोच्च उपभोक्ता कौन सा है मरुस्थलीय परितंत्र में? तो मोर, सांप, मेंढक और पादप। तो सर्वोच्च उपभोक्ता इनमें से आपको हो जाएगा पादप, ठीक है, पादप इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, एनीमोमीटर का उपयोग जिसके मापन हेतु किया जाता है। एनीमोमीटर से आप कह सकते हैं कि पवन की गति मापते हैं, यानी हवा की स्पीड को मापते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, एस्बेस्टोस का एक प्रकार नहीं है। तो इसका प्रश्न यह है, एस्बेस्टोस एक प्रकार का है, तो एस्बेस्टोस एक खनिज होता है, तो वो खनिज भी किस प्रकार का, आप उर्वरक खनिज यानी केमिकल वाला खनिज आप कह सकते हैं इसको, ठीक है। राजस्थान के अंदर ये पाया जाता है। तो अगला प्रश्न फिर देखते हैं, सर्दियों में बंद कमरे में कोयले जलाकर सोना बहुत खतरनाक है क्योंकि वहाँ उत्पन्न होती है, वहाँ पर मीथेन गैस है जो उत्पन्न होती है, ठीक है। कोयला जलाने से आपको मीथेन गैस उत्पन्न होती है, ठीक है। फिर अगला प्रश्न देखते हैं, वायुमंडलीय वायु के लिए क्या सही नहीं है? तो इनमें से रंगीन और गंधहीन विभिन्न गैसों का मिश्रण संपीड्य और प्रसरणशील ऑक्सीजन अधिकतम मात्रा में होती है, तो ऑक्सीजन अधिकतम मात्रा में होती है, ये इसके लिए सही नहीं है, बाकी सब ठीक होती है, ठीक है। कि भाई जैसे वायुमंडल में जो वायु होती है वो रंगीन भी होती है और गंधहीन भी होती है, विभिन्न गैसों का वहाँ पर मिश्रण भी पाया जाता है, वो संपीड्य होती है और प्रसरणशील होती है, बाकी ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा मात्रा में वहाँ पर नहीं पाया जाता है। सबसे मतलब सबका इसके अंदर नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी पर्यावरण हितैषी गतिविधि नहीं है? पर्यावरण हितैषी गतिविधि नहीं है तो सूखी पत्तियों से खाद बनाना, बेकार कागज का पुनर्चक्रण, जल का अपव्यय रोकना, तालाब में कपड़े धोना। तो इनमें से जो तालाब में कपड़े धोते हैं वो पर्यावरण हितैषी नहीं है, बाकी सारी गतिविधियां पर्यावरण के फेवर के अंदर है। अगला प्रश्न देखते हैं, जल संरक्षण की सबसे सस्ती विधि कौन सी है? तो सबसे सस्ती विधि इनमें से देखिए वर्षा जल संग्रहण, वाटर शेड, बांधों का निर्माण, नदियों को परस्पर जोड़ना। तो सबसे सस्ती विधि में वर्षा जल संग्रहण है, इसके अंदर बहुत ज़्यादा कम खर्चा आता है। मतलब इन ऑप्शन के हिसाब से आपको टिक करना है। यहाँ पे इनमें से सबसे ज़्यादा ये सभी संग्रहण की विधि है, मगर आपको इनमें सबसे प्रश्न के अनुसार सबसे बेस्ट उत्तर देना है, ठीक है, तभी आपका उत्तर सही माना जाएगा। फिर अगला प्रश्न देखते हैं, छियालीस नंबर, स्थान जो एक बड़ी नाभिकीय दुर्घटना के लिए जाना जाता है। तो यहाँ पे नाभिकीय दुर्घटना आप कह सकते हैं पोखरण, इसके अंदर यहाँ पे नाभिकीय परमाणु वगैरह टेस्टिंग होती रहती है, या तो पोखरण इसका आंसर हो सकता है या फिर चेरनोबिल इसका आंसर हो सकता है, ठीक है। इनमें से शायद एक श्योर नहीं हूँ मैं उत्तर से रिलेटेड, आपको पता हो तो कमेंट बताना। समुद्री प्रदूषण का प्रमुख कारण क्या है? तो देखिए समुद्र में प्रदूषण किन कारणों से होता है? यहाँ पे देखिए जलीय खेल, समुद्री जीव जंतु, खनिज तेल का फेंकना या जलयानों का कचरा। तो इनमें से आप मान सकते हैं खनिज तेल का जो फैलना है वो भी इसका कारण है, और जलयानों का जो कचरा है वो भी इसका कारण है। तो सबसे बेस्ट आंसर इसका डी हो जाएगा, जलयानों का कचरा, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं कि जल प्रदूषण प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर जिससे संबंधित है। तो यहाँ पे प्रदूषण नियंत्रण और निवारण से संबंधित है। तो यहाँ पे देखिए जल प्रदूषण पर नियंत्रण या फिर जल प्रदूषण की रोकथाम, जल के प्राकृतिक गुणों यानी उपयोग सभी है, तो यहाँ पे उपयोग सभी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, अभी पचास परसेंट आधा प्रश्न ही हुए। राजस्थान परमाणु संयंत्र रावतभाटा के अंदर स्थित है, ठीक है। फिर अगला प्रश्न देखते हैं, रावतभाटा चित्तौड़गढ़ के अंदर, ध्यान रखना। राजस्थान का राज्य वृक्ष खेजड़ी है, सबको पता है, ठीक है। फिर अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ जैव निम्नीकरणीय है? तो इनमें से एल्यूमिनियम, टिन, पॉलीथीन और बिस्किट। तो जैव निम्नीकरणीय इसके अंदर बिस्कुट है, ठीक है, बिस्किट इसका आंसर हो जाएगा, यानी इसको हम वापस से कन्वर्ट कर सकते हैं।
<clears throat> इसको, ठीक है। तो फिर अगला प्रश्न देखते हैं बावनवा कि निम्नलिखित से कौन सा अधात्विक खनिज है, सॉरी अधात्विक खनिज इनके अंदर में से बॉक्साइट, क्रोमाइट, हेमेटाइट और पेट्रोलियम, इनमें से अधात्विक जो खनिज है वहाँ पे आप देख सकते हैं, तो इसका आंसर बॉक्साइट हो जाएगा। बाकी ये पेट्रोलियम तो वैसे भी खनिज है नहीं, ठीक है, ये तो एक ईंधन है। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, शहरों में खाना पकाने के लिए सबसे अधिक उपयोग में लिया गया जाने वाला घरेलू ईंधन कौन सा है? तो संपीड़ित होता है, सीएनजी वाला जो होता है, ठीक है, तो संपीड़ित प्राकृतिक गैस, तो ये हो जाता है इसका आंसर घरों में प्रयुक्त करने वाला, ठीक। अगला प्रश्न, उपभोक्तावाद में विश्व उपभोक्तावाद ने विषय में क्या बढ़ाया है? तो इनमें से देखिए कचरा बढ़ाया, प्राकृतिक संसाधनों का अनियंत्रित दोहन बढ़ाया, विज्ञापन बढ़ाया, इन सभी को, ठीक है, डी आंसर इसका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, मरुस्थल का सामान्य लक्षण क्या है? तो मरुस्थल में रेत के टीले पाए जाते हैं। फिर अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व में सबसे बड़े पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण कौन करते हैं? तो वन करते हैं, वन से ही सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, काले रंग का पक्षी इनमें से कौन सा है? तो इनमें से सभी काले ही होता है, कोयल कोयल, कौवा कौवा, ठीक है, कौवा भी काला। तो सबसे ज़्यादा काले रंग का पक्षी इनमें से कौन हो सकता है? आप मुझे कमेंट बताना, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं कि एड्स के लक्षण क्या है? बाहर कम होना, लंबे समय तक दस्त लगना, लगातार बुखार, ये सभी, ठीक है, ये सभी इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, शोर प्रदूषण मापन की इकाई कौन सी है? तो शोर प्रदूषण मतलब किस चीज़ के अंदर मापते हैं? तो डेसिबल के अंदर मापते हैं। ध्वनि का जो मापक होता है वो डेसिबल में होता है, ठीक है। फिर अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषण का स्रोत नहीं है? पवन चक्की इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। पवन चक्कियों से कोई भी वायु प्रदूषण नहीं होता है, बाकी सबसे वायु प्रदूषण होता है। ऑप्शन देख के आप बता सकते हैं। भारी मात्रा में फ्लाई एश उत्सर्जित करता है, फ्लाई एश है या फ्लाई गैस है, ठीक है। तो ईंटों का भट्टा, लकड़ी का दोहन, ताप विद्युत संयंत्र, परमाणु विद्युत संयंत्र, तो इसका आंसर डी हो जाएगा, परमाणु विद्युत संयंत्र। ये भारी मात्रा में फ्लाई एश उत्सर्जित करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो इनमें से प्राकृतिक आपदा आप कह सकते हैं जो भगदड़ है वो प्राकृतिक आपदा नहीं है, बाकी सब प्राकृतिक आपदा होती है, प्रकृति करना होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसका जैव विविधता पर अहितकर प्रभाव नहीं पड़ता? तो बड़े बांधों का निर्माण, राजमार्गों का प्राकृतिक आपदाएं, कृत्रिम पशु प्रजनन केंद्र, तो डी इसका आंसर हो जाएगा। यानी कृत्रिम जो पशु प्रजनन केंद्र बनाया जाता है पशुओं की नस्लों से रिलेटेड, तो वहाँ से कोई अहितकर उसका प्रभाव नहीं पड़ता, उसका फायदे के मतलब हित के अंदर ही प्रभाव पड़ता है, बढ़िया नस्ल तैयार होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मौसम का कारक नहीं है? ताप, आर्द्रता, जल का घनत्व या वर्षा, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ठीक है, डी, हाँ डी वर्षा इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये मौसम का कारक नहीं है, बाकी ये तीनों मौसम के कारक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पेट्रोलियम से प्राप्त होने वाला उत्पाद नहीं है? पेट्रोल होता है, डीजल होता है, बेंजीन होता है, तो जिप्सम इसका आंसर हो जाएगा। जिप्सम तो एक प्रकार का खनिज होता है, ठीक है, उर्वरक खनिज होता है। अनवीकरणीय संसाधन का उदाहरण इनमें से कौन सा है? तो वनस्पति, सौर ऊर्जा, जल और कोयला, तो इनमें से कोयला राइट आंसर हो जाएगा, बाकी नवीकरणीय संसाधन है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान का वह जिला जहाँ बीसलपुर बांध है, तो बीसलपुर बांध टोंक में पाया जाता है, सबको पता है, ठीक है। बीसलपुर बांध कहाँ पे है? टोंक में। और ये किस नदी पर है? ये चंबल नदी पर है, सॉरी चंबल क्या, बनास नदी पर है, ठीक है, टोंक के अंदर बनास नदी पर, ठीक है।
फिर अगला प्रश्न देखते हैं, खनन का मुख्य कुप्रभाव है। खनन से क्या कुप्रभाव होता है भाई, सबसे इनमें आंसर हो जाएगा जलवायु परिवर्तन, भूमंडलीय उष्मण, बेहतर अर्थव्यवस्था और भूमि प्रदूषण। तो इसके अंदर सबसे ज़्यादा सटीक आंसर जलवायु परिवर्तन हो सकता है या फिर भूमि प्रदूषण, तो ए इसका आंसर माना जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, वायुमंडल में ऑक्सीजन का नाइट्रोजन से अनुपात कितना है? तो ऑक्सीजन लगभग लगभग आप मान सकते हैं इक्कीस प्रतिशत और जो नाइट्रोजन होती है वो लगभग लगभग आप कह सकते हैं सेवेंटी एट प्रतिशत। तो यहाँ पे एक अनुपात चार का अनुपात होगा, ठीक है। तो यहाँ पे पहला आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। वो फिगर जो है वो एग्जैक्ट नहीं है, इसके अंदर लगभग लगभग के अंदर आपको उत्तर देना है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वनों से संबंधित नहीं है? तो मृदा अपरदन को रोकना, वन्यजीव को आश्रय देना, मर्या सॉरी पर्यावरण प्रदूषण में वृद्धि और जैविक खाद का उत्पादन। तो इनमें से वन से संबंधित जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जैविक खाद का उत्पादन, ठीक है। इससे वन से कोई भी संबंध नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, किसी भी पारितंत्र को दो वर्गों में बांटा जा सकता है जो है पादप और जंतु, जंतु और मानव, जैविक और अजैविक। तो इसका आंसर हो जाएगा जैविक और अजैविक, ठीक है। ये पारितंत्र के दो भाग है। अगला प्रश्न, विश्व में सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? चीन है, दूसरे नंबर पर भारत है, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से जलवाहित रोग कौन सा है? जलवाहित यानी जल के द्वारा आप इनमें से कौन सा रोग होता है वो मान, अभी हमने पढ़ा था पीछे जल के कारण, तो इनमें से जो पैची पैचिस है वो जल के कारण होता है, मतलब जल की उसके अंदर अशुद्धि के कारण इस प्रकार से होता है, ठीक। प्रकाश संश्लेषण में उत्पन्न होने वाली गैस है तो उसके अंदर ऑक्सीजन गैस उत्पन्न होती है प्रकाश संश्लेषण के अंदर, ठीक है, और वो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं पौधे, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मृतपोषी है? मृतपोषी इनके अंदर बाघ, सांप, गिद्ध या फिर कोयल। तो इसका आंसर लगभग लगभग आप कह सकते हैं जो कोयल है वो हो सकता है, ठीक है, श्योरिटी नहीं है, वो कोयल हो सकता है या फिर गिद्ध भी हो सकता है। कोयल इसका आंसर आप मान सकते हैं। अगला प्रश्न, जिसके नर और मादा एक जैसे दिखते हैं तो वो कोयल हो सकता है। अभी हमने देखा कोयल, कोयल और भी और भी वो होते होंगे, पता नहीं कैसे होते हैं, हमें क्या पता गोरैया कैसी होती है, बुलबुल कैसी होती है। तो इसका आंसर आप कोयल मान सकते हैं, ठीक है। इससे प्रश्न भी आते हैं एग्जाम में, यकीन ही नहीं होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से सबसे बड़े साइज वाला जंतु कौन सा है? तो सबसे बड़े वाला साइज में इसके अंदर आप कह सकते हैं भेड़िया नहीं होता, जंगली सुअर, नीलगाय और कृष्ण। नीलगाय सबसे बड़ा होता है इन, इन बाकी के मुकाबले में, नीलगाय यानी रोजड़ा खेत के अंदर जो आते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक और मानव जनित दोनों प्रकार की आपदा हो सकती है? तो मतलब दोनों प्रकार से कौन सी आ सकते हैं? भूकंप नहीं आ सकता, सुनामी, चक्रवात, आग। हाँ, आग दोनों प्रकार से लग सकती है भाई, प्राकृतिक अपने आप लग सकती है और मानव लगा भी सकता है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य राजस्थान में नहीं है? तालछापर चूरू में, सीता माता और भगवान महावीर और शिरीष का, ठीक है। तो यहाँ पे जो भगवान महावीर वाला यानी ऑप्शन सी है वो राजस्थान के अंदर नहीं है, ठीक है, ये कहीं भी नहीं है पूरे भारत के अंदर ये इस नाम का महावीर वाला, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं, सुंदरवन जिस प्रकार का वन है तो ये शुष्क शीतोष्ण वन, सुंदरवन जिस प्रकार का वन है तो यहाँ पे आप कह सकते हैं एल्पाइन वन है, ठीक है, सुंदरवन एल्पाइन वन है, ठीक है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा वनस्पति पाई जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, पर्यावरण के स्थलाकृतिक घटक का उदाहरण है। स्थलाकृतिक घटक का उदाहरण कौन सा है? तो नदी का जल, पर्वत श्रृंखला, मृदा या फिर चक्रवात। तो इसका आंसर स्थलाकृतिक घटक इनमें से मृदा आप कह सकते हैं, मृदा यानी मिट्टी, इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रीन हाउस प्रभाव नहीं है? हिमनदों का सिकुड़ना, ध्रुवीय बर्फ का पिघलना, समुद्री जल स्तर का कम होना, फसल उत्पादन घटना। तो इसका आंसर डी हो सकता है, ठीक है, फसल फसल उत्पादन घटना, ये ग्रीन हाउस का प्रभाव नहीं हो सकता। अगला प्रश्न देखते हैं, अम्ल सॉरी अम्ल वर्षा का मुख्य कारण कौन सा है? तो अम्ल वर्षा का मुख्य कारण आप कह सकते हैं जो जल का प्रदूषण है या फिर मृदा का प्रदूषण। तो इसका सटीक, सबसे ज़्यादा सटीक आंसर आप मान सकते हैं जल का प्रदूषण, ठीक है। अगला प्रश्न, सॉरी जल का या वायु का, इसके अंदर वायु का प्रदूषण सबसे ज़्यादा सटीक होगा क्योंकि इसके अंदर गैसें इस प्रकार में मिल जाती है, ठीक है। अगर आपको इसका श्योर आंसर, एकदम पक्का आंसर पता है तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है, ताकि आपकी भी मतलब हाथ पाँव की थोड़ी कसरत हो जाए। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य समुद्री प्रदूषण से प्रभावित हो सकता है? समुद्र समुद्री प्रदूषण से, यानी समुद्र जिसके किनारे होगा वही प्रदूषण होगा। पंजाब के पास नहीं, राजस्थान, तमिलनाडु, झारखंड, तो इनमें से तमिलनाडु ही समुद्र के किनारे है तो यही प्रदूषण से प्रभावित हो सकता है समुद्र के, बाकी सब तो स्थलीय सीमा वाले राज्य हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शीत मरुस्थल कहलाता है? तो लद्दाख जो है वो शीत मरुस्थल है यहाँ पे, ठीक है, या आप कह सकते हैं बर्फ का मरुस्थल है, इस प्रकार से आप कह सकते हैं लद्दाख को, ठीक है। थार का मरुस्थल राजस्थान के अंदर है ही। निम्न में से कौन सा मृदा निम्नीकरण का प्राकृतिक कारण नहीं है? मृदा निम्नीकरण का प्राकृतिक कारण तो भूकंप, अत्यधिक चराई, तेज पवन और मरुस्थल का फैलाव। तो इनमें से प्राकृतिक कारण आप किसको मान सकते हैं? अत्यधिक चराई, ठीक है। तो जो अत्यधिक पशुचारण होता है वो इसका प्राकृतिक कारण नहीं होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक कीटनाशक नहीं है? तो एल्ड्रिन, लिंडेन, डीडीटी और एस्बेस्टोस। तो इसका आंसर लिंडेन हो सकता है शायद तक, ठीक है। फिर अगला प्रश्न देखते हैं कि क्षारीय मृदा का पीएच से हो सकता है, तो क्षारीय मृदा जो होती है उसका सात से ज़्यादा होता है और अम्लीय का सात से कम होता है। तो सात से ज़्यादा इनमें किस कितने ऑप्शन है? तो नौ एक ही ऑप्शन है, तो इसका आंसर भी नौ हो जाएगा, ठीक है। बाकी ये दोनों अम्लीय है और ये सात जो है वो उदासीन होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, डेजर्ट नेशनल पार्क किस जिले में है? जो मरु आप अभी मैं बात कर रहा था तो वो जैसलमेर के अंदर है, ठीक है। डेजर्ट नेशनल पार्क जैसलमेर के अंदर है। अगला प्रश्न देखते हैं कि पृथ्वी के लिए ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा है? तो सूर्य यानी सौर ऊर्जा सबसे बड़ा स्रोत है पृथ्वी के लिए। अगला प्रश्न है, चंबल नदी पर निर्मित बांधों में से कौन सा है? गांधी सागर है, गांधी सागर और राणा प्रताप सागर, ये दो बांध, एक और भी है छोटा सा, ठीक है। तो गांधी सागर और राणा प्रताप सागर चंबल नदी पर बने हुए हैं बांध है, ठीक है। फिर भारत में पाए जाने वाला मरुस्थल क्या है? थार का मरुस्थल, ठीक है। ये सारा मरुस्थल अफ्रीका में पाया जाता है, कालाहारी भी अफ्रीका में और गोबी यहाँ पे एशिया के अंदर पाया जाता है, ठीक है। फिर अगला प्रश्न देखते हैं, पारंपरिक कृषि पद्धतियों में शामिल नहीं है। तो पारंपरिक कृषि पद्धति छोटे भूखंड, पीड़कनाशी, प्राकृतिक रूप से उपलब्ध जल या साधारण औजार। तो पीड़क पीड़कनाशी जो है वो पहले उपलब्ध नहीं होते थे, यानी पहले प्रकृति के अंदर। बाकी तो अभी ये पीड़कनाशी यानी जो आप कह सकते हैं कीटनाशक या केमिकल, वो तो अभी के समय के यानी कृत्रिम साधन है, ठीक है। राजेंद्र सिंह को जिस क्षेत्र में उनके कार्य के लिए मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो इसका ऑप्शन तो सामाजिक वानिकी हो सकता है शायद तक, ठीक है। तो आंसर इसका हो जाएगा सी। अगला प्रश्न देखते हैं, अभी पाँच छः प्रश्न और है। पेयजल में फ्लोराइड का उच्च प्रतिशत उत्पन्न करता है तो हड्डियों की विकृति, यानी फ्लोराइड पानी के अंदर होता है, तो ये अजमेर नागौर वाले क्षेत्र में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है। तो इससे क्या होती है, हड्डियों की विकृति हो सकती है, आपको पता होगा। यहाँ पे इसका ऑप्शन बाकी तो ये सभी दे रखा तो ये सभी होगा भाई। हड्डियों मोस्ट ऑफ ज़्यादा से ज़्यादा इसके मतलब सबसे ज़्यादा हड्डियों की विकृति होती है, फिर दांतों की भी विकृति होती है और शरीर की भी विकृति होती है, तो ये सभी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये सभी मान लेना, वैसे सबसे ज़्यादा हड्डियों की विकृति होती है, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, नैतिक शिक्षा पर पंचशील अवधारणा को प्रस्तुत करने वाले इनमें से कौन से थे? तो इनमें से जो पंचशील का सिद्धांत आप ध्यान रखते होगे तो वहाँ पर जवाहरलाल नेहरू इसका ऑप्शन हो सकता है, ठीक है, शायद तक मुझे श्योर नहीं हूँ, हो सकता है। अगला प्रश्न देखिए, अभी तीन प्रश्न और है कि भारत में जनसंख्या विस्फोट का मुख्य कारण क्या है? तो सब इसका सब इनमें से जो चार ऑप्शन में से इसका सबसे सटीक है वो है गरीबी, ठीक है। गरीबी जो है वो सबसे बड़ा कारण है। वैसे तो बेरोजगारी, उच्च जन्म दर और भी बहुत सारे कारण होते हैं। फिर प्रमुख प्रदूषण करता है, तो इनमें से मनुष्य है जो सबसे ज़्यादा प्रदूषण करता है, इसको तो सबको पता है। फिर दो प्रश्न और देखते रहते हैं, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय उद्यान में शेर पाए जाते हैं? तो शेर रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं, ठीक है, जो यहाँ पे आप कह सकते हैं सवाई माधोपुर के अंदर है, ठीक। जैव विविधता के विलोपन का प्रमुख कारण क्या है? जैव विविधता तो पर्यावास, निवास, वन्य जीवों का अवैध शिकार, प्रदूषण और भोजन के लिए शिकार। तो इसका सबसे ज़्यादा सटीक आंसर है बी, यानी वन्य जीवों का जो अवैध स्वीकार शिकार किया जाता है तो उससे जैव विविधता को खतरा पहुंचता है, ठीक है। तो ये हो गया आज का आपका पेपर Environment Studies का। इसके नोट्स आपको telegram पर मिल जाएंगे बिल्कुल फ्री के अंदर, वहाँ से आप थोड़े नोट्स देख लेना। वैसे बहुत ज़्यादा सरल पेपर आता है और इसके अंदर लगभग लगभग हर कोई सत्तर प्लस स्कोर कर सकता है, ठीक है। वैसे ये स्कोर प्राइवेट स्टूडेंट के लिए कम रहता है, क्योंकि प्राइवेट स्टूडेंट के वैसे भी नंबर कम ही आते हैं, आप खुद जानते हो इस बात को, ये हकीकत है, ठीक है। पिछले जितने भी परिणाम है वो आप देख सकते हैं। बाकी मेरी तरफ से आपके लिए इतना सब कुछ हो गया है। और भी कुछ आपको अगर कुछ लोग कहते हैं सोशियोलॉजी वगैरह उन सब की, तो ठीक है, अभी तो सोशियोलॉजी और बाकी जितने भी हिस्ट्री, पॉलिटी यानी कि पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री और जियोग्राफी, इनके अलावा भी मेरे पास ज़्यादा सब्जेक्ट है नहीं, ठीक है। यानी आप कह सकते हैं कंटेंट अभी इनके अलावा मेरे पास नहीं है। तो इनके अलावा आपको कोई भी वीडियो भी नहीं मिलेगा मेरे चैनल पर। आने वाले दिनों में हम ट्राई करेंगे, यानी कि अगर आप फाइनल ईयर में होंगे तो हम इसके लिए ज़रूर ट्राई करेंगे, आपको तब तक वीडियो मिलेगा, ठीक है। अभी इस साल आपको ऐसे ही उन विषयों में ऐसे ही आपको एग्जाम देना है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आप पास होंगे, अच्छे से नंबर लेके आएंगे, ठीक है। तो फिर मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बेस्ट ऑफ लक आपके एग्जाम के लिए।